UPTET की परीक्षा की तैयारी के लिए आज मैथ्स का दूसरा एपिसोड है। पहले एपिसोड में मैंने मैथ्स विषय से संबंधित उसकी पूरी योजना के बारे में आपको समझाया। हमारे पढ़ाने का प्रोसीजर क्या होगा, तरीका क्या होगा, हमारी स्ट्रैटेजी किस प्रकार से आपके साथ काम करेगी, क्या पाठ्यक्रम की रूपरेखा है, कैसे कैसे संबंधित प्रश्न आते हैं, क्या पूरा प्रोसीजर होगा, इससे संबंधित सारी सूचनाएँ मैंने आपको पहले एपिसोड में प्रोवाइड करी। अगर आज आप आप दूसरा एपिसोड देख रहे हैं और पहला एपिसोड नहीं देखा है तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सबसे पहले जाकर के पहला एपिसोड भी ज़रूर देखें। अगर आप एक सिंसियर कैंडिडेट हैं UPTET की प्रिपरेशन के लिए तो आपको दोनों एपिसोड्स या हम कह सकते हैं जितने भी संबंधित एपिसोड्स आते हैं जो पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आपको प्रोवाइड किए जाएँगे, उनको देखने की आवश्यकता है। यहाँ पर केवल सीरियस कैंडिडेट की बात हो रही है, क्योंकि एक बड़े स्तर की परीक्षा, मुझे लगता है कि प्रदेश स्तर पर सबसे बड़ी आयोजित की जाने वाली परीक्षा होती है। एक बहुत बड़े कंपटीशन का माहौल आप देख सकते हैं इस तरह की परीक्षाओं के लिए। पिछले कुछ दिनों से संस्थान ने इन गतिविधियों को आपके सामने सक्रिय किया है, आप लोग उसको देख पा रहे होंगे। अलग अलग विषय विशेषज्ञ अपने अपने पैटर्न्स के आधार पर अपने अपने विषयों का प्रॉपर प्रेजेंटेशन कर रहे हैं और आप सभी लोग उससे पूरी तरह से यहाँ पर सिंसियर वे में देख भी रहे हैं। पिछले कुछ सालों से हम सभी ने TET पर अच्छा वर्चस्व कायम किया। UPTET में आपने देखा था कि हमने अच्छे रिजल्ट्स भी दिए और अच्छी अच्छी बैचेस का संचालन भी किया है। इस बैच में भी हमने वही प्रोसेस अप्लाई करते हुए हम लोगों ने एक निर्णायक बैच और एक बहुत ही बड़े डिसिप्लिन बैच को हमने प्लान किया है, जिसके गवाह, जिसके साक्षी आप सभी रहेंगे। इस बात का हम अपने संस्थान की तरफ़ से पूरा आपको कमिटमेंट करते हैं। बदले हुए परिदृश्य में परीक्षाओं के तरीके बदल चुके हैं। हम लोग यहाँ पर किसी एक विषय को किसी एक पर्टिकुलर परीक्षा के लिए पढ़ने की कोशिश करते हैं और हम लोग भी उसी हिसाब से निर्धारित करते हैं, उसी प्रकार से लेकर के उस तरीके को लेकर के स्ट्रैटेजी बनाते हैं और पूरी प्लानिंग के तहत आपके सामने सारी चीजों को प्रेजेंट करते हैं। मतलब हमारा पूरा होमवर्क उस परीक्षा को लेकर के उस संबंधित विषय को, संबंधित विषय के ऊपर प्रॉपरली रहता है। मैंने मैथ विषय के लिए यहाँ पर चीजों को ऑब्जर्व किया तो मुझे लगा कि हम एक ही तैयारी को हम अलग-अलग डायरेक्शन में लेकर के नहीं जा सकते हैं। मुझे पर्टिकुलर एक तैयारी के लिए एक ही डायरेक्शन को फेस करना पड़ता है, फेस करने की वास्तव में जरूरत भी होती है। मैंने आज के सेशन में इसी प्रकार की बातों को लेकर के आपके सामने इसका प्रेजेंटेशन करने की कोशिश करी है। इन डेमो कक्षाओं के माध्यम से मैं चाहता हूँ कि आपके वो निर्णायक जो आप 30 से 35 40 मिनट हमारे साथ आप व्यतीत करें, उसका एक प्रॉपर यूटिलाइजेशन आप कर पाएं। आप अगर इस परीक्षा में पार्टिसिपेट होने की सोच रहे हैं तो आप कम से कम एक से दो प्रश्न अपने फिक्स भी कर पाएं। इसी को लेकर के आप पीछे आप देख रहे हैं कि मैंने आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड टॉपिक का यूज किया है, चयन किया है। इस टॉपिक के तहत आप सीख पाएंगे कि कैसे हम संख्याओं का औसत निकालते हैं और संख्याएं इसमें हम आपको समझाने की दो प्रकार की बातों की कोशिश करेंगे। एक तो हम संख्याओं के बारे में भी डिस्कस करेंगे, साथ-साथ उनके औसत के बारे में भी करेंगे। अर्थात आप एक प्रकार से नंबर सिस्टम, संख्या प्रणाली की संख्याओं की कैटेगरी अर्थात उनके क्लासिफिकेशन या उनके वर्गीकरण के बारे में भी सीखेंगे और साथ-साथ हम औसत के भी प्रोसेस को यहाँ पर सीख पाएंगे। और मैं पूरा कमिटमेंट या वादा करता हूँ, निश्चित करता हूँ आपके लिए कि आप सभी इस पूरे सेशन को देखने के बाद अपने UPTET, चाहे आप एक से लेकर कक्षा पांच की प्रिपरेशन के लिए पेपर वन की तैयारी कर रहे हैं या सिक्स टू एट आप पेपर टू की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी परीक्षा में अगर आप बैठते हैं तो आप अपने एक से दो अंक जरूर फिक्स कर सकते हैं। आइए इस सेशन की शुरुआत करते हैं। हम लोग यहाँ पर देखते हुए संख्या समूह के औसत पर आधारित, मतलब मैंने आपसे पहले से फिक्स कर रखा है कि हम यहाँ पर दो बातों को यहाँ पर फोकस करेंगे। सबसे पहली चीज तो हम लोग यहाँ पर संख्याओं के बारे में आपको समझाएंगे कि कुछ संख्याएं जो निर्णायक होती हैं, जिनका प्रयोग आप मैथमेटिक्स में देखते हैं, और साथ-साथ उनके औसत के बारे में भी हम लोग समझेंगे। संख्या केवल एक इंडिविजुअल भी हो सकती है, मतलब अकेली भी, और साथ-साथ एक समूह में भी होती है। वह संख्याओं का समूह किसी एक मान को निर्धारित करता है जो किसी एक व्यक्ति के संबंधित होता है, उसके पर्टिकुलर टास्क के संबंधित होता है, किसी भी खिलाड़ी के सारे स्कोर्स होते हैं, कोई एक बच्चे की क्लास में सारी परफॉर्मेंस का होता है, किसी एक कलेक्शन में किसी एक ग्रुप की, किसी एक कलेक्शन में हम किसी समूह के आयु का यहाँ पर कलेक्शन करते हो, रीडिंग करते हो, उनकी सैलरीज का करते हो, उनके भार का करते हो, किसी भी प्रकार के नंबर का करते हो, जो कि संख्याओं के रूप में प्रदर्शित किया जाता है, जिसके पैटर्न के आधार पर उसके अलग-अलग नाम हम निर्धारित करते हैं। कभी उस संख्या को हम प्राकृतिक कहते हैं, कभी हम पूर्ण कहते हैं, कभी पूर्णांक कहते हैं, कभी हम उस संख्या को क्रमिक कहते हैं, कभी हम रेगुलर, इरेगुलर, इस प्रकार से अलग-अलग नामों से संख्याओं का निरूपण हम लोग किया करते हैं। इन जो पर्टिकुलर हमारे पास एक बल्क में संख्याएं प्राप्त हो रही है, उसका औसत निकालने का भी एक प्रोसेस होता है, और उस औसत की उपयोगिता ये होती है, उस संख्या से संबंधित एक पर्टिकुलर एक सिंगल वैल्यू ऐसी प्रोवाइड की जाए जो उस पूरे कलेक्शन को डील करे, उस कलेक्शन को रिप्रेजेंट करे। जैसे मान लीजिए किसी एक खिलाड़ी की परफॉर्मेंस मुझे बतानी है, तो मैं उस खिलाड़ी के सभी मैचेस के आंकड़े को अपने पास नहीं रख करके उसके रनों के औसत को अपने पास रखता हूं, जिससे हम उस खिलाड़ी की परफॉर्मेंस के बारे में आराम से बता सकते हैं। कोई एक छात्र की अगर हमें स्ट्रैटेजी या छात्र के परफॉर्मेंस के बारे में बताना है, तो हम उसके सभी विषयों के अंकों को ना याद करके उसके एवरेज मार्क्स को या औसत अंक को हम लोग ज्ञात करते हैं। कोई एक ऑर्गेनाइजेशन अपने सभी एम्प्लॉइज को, सभी कर्मचारियों की सैलरी के निर्धारण के लिए प्रत्येक कर्मचारी की सैलरी को ना रिकॉर्ड करके अगर एक ऐसी वैल्यू निर्धारित कर ले जो कि वो कह रहा है कि लगभग हम इतने रुपए प्रति एम्प्लॉय को दिया करते हैं, तो उसी को हम लोग औसत कहते हैं। औसत को जनरली एक्सप्लेन किया जाए तो यह योग बटा संख्या होता है, अर्थात जो भी ऑब्जर्वेशन में आपको वैल्यू दी गई होती है उन सभी को अगर हम जोड़ करके उनकी संख्या से भाग दे दें तो उसी को हम लोग औसत कहते हैं। इस बात को आप लोग समझते हैं। मान लीजिए एक कक्षा में कोई बच्चा है जिसने किसी एक टेस्ट में पांच विषयों में अलग-अलग टेस्ट दिए, उसको किसी में दस नंबर, किसी में पंद्रह नंबर, किसी में बीस नंबर, किसी में फिर से पंद्रह नंबर, किसी में जो उसको मान लीजिए यहाँ पर तीस नंबर प्राप्त हुआ। अब इस प्रकार से उसने पाँच विषयों में इस टाइप से अंक अर्जित किए। अब मुझे अगर सपोज़ करिए उसके औसत अंकों को ज्ञात करना है तो औसत हमेशा यहाँ पर मैंने कहा योग बटा संख्या होगा, पंद्रह पंद्रह तीस होगा, तीस तीस साठ होगा, साठ बीस अस्सी होगा, अस्सी दस नब्बे होगा। नब्बे को अगर हम पाँच से डिवाइड कर दें तो उसके प्रति विषय का औसत अंक कितना हो जाएगा? अट्ठारह हो जाएगा। इसी को हम लोग औसत कहा करते हैं। इसी औसत को मैंने आपके एग्ज़ाम से रिलेट किया और मैंने संख्याओं के अलग अलग समूहों के हिसाब से औसत को निकालने की स्ट्रेटजी पर ही सेशन को आज डेवलप किया है, सेशन को रेडी करने की कोशिश करी है। मुझे पूरा भरोसा है इस सेशन को आप लोग पढ़ करके अच्छी तरह से अपनी तैयारी में इसका एक महत्वपूर्ण यूज़ आप लोग कर सकते हैं। इस बात के लिए मैं पूरी तरह से निश्चिंत हूँ, क्योंकि मैंने इसमें देखिए तो आपको जो बताने की कोशिश करी है, मैं लगातार यन तक की प्राकृतिक संख्याएँ, प्राकृतिक अर्थात नेचुरल नंबर, जिनकी शुरुआत आपको पता है एक से होती है, दो, तीन, सौ वन इन्फिनाइट तक के नंबर्स हैं, जिनको हम लोग यहाँ पर प्राकृतिक संख्या कहते हैं, मतलब प्रारंभ एक से हो और अंत इन्फिनाइट तक हो, सभी पूर्णांक आपके प्राकृतिक कहलाते हैं। कैपिटल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। अगर आपको इसकी पूरी डिटेल देखनी है तो आप मेरे बहुत सारे वीडियोस आपको पब्लिक प्लेटफॉर्म पर मिल जाएँगे, जहाँ पर मैंने संख्याओं का प्रॉपर वर्गीकरण किया है और कराया है। और आई होप सो आप में से बहुत सारे लोग इस बात को मेरे से पढ़ भी चुके हों या ऑलरेडी आप पढ़ चुके हों, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। यही जो प्राकृतिक संख्याएँ आई हैं इनके वर्गों के औसत के लिए हम इनकी एक अलग प्रकार की कैटेगरी को देखेंगे, जैसे एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, सो इस प्रकार की संख्याएँ दी गई हों। इनके घनों के औसत की बात अगर हम करेंगे तो एक का क्यूब, दो का क्यूब, सो एन के क्यूब की बात करेंगे। यन तक की पूर्ण संख्याएँ, पूर्ण संख्या मतलब ज़ीरो से प्रारंभ होने वाली संख्याएँ, जो यहाँ पर एक से प्रारंभ हो रही थी, अब यही ज़ीरो से अगर प्रारंभ हो तो यह पूर्ण संख्याएँ कहलाएगी। इनके वर्गों के औसत की बात हम लोग करेंगे तो इस प्रकार से पैटर्न को रीड करेंगे। इनके घनों के औसत की बात करेंगे तो इस प्रकार से पैटर्न रीड करेंगे। सम संख्याओं की बात करेंगे, हालाँकि सम संख्याओं को हम लोग ऐसे कहते हैं, वह संख्याएँ जो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाती हैं। एक्चुअली यह नेगेटिव पॉजिटिव दोनों होती हैं, लेकिन हम लोग जब प्राकृतिक पूर्ण, जब हम लोग सम संख्याओं को प्रारंभ से कंसीडर करने की कोशिश करते हैं तो जनरली इसकी शुरुआत हम दो से मानते हैं। चार, छह, आठ इस प्रकार की संख्याएँ आपकी सम संख्याएँ हैं। विषम संख्याओं की बात किया जाए, एक है, तीन है, पाँच है, सात है, नौ है, इस प्रकार की संख्याएँ आपकी विषम, जो कि दो से नहीं कटती हैं, वही विषम कहलाती हैं। ऐसे ही मैंने कहा क्रमिक संख्याएँ अर्थात उन संख्याओं के औसत की बात करेंगे जिनके पदों में एक प्रॉपर सीक्वेंशियल गैप हो, मतलब पदों का अंतर समान हो। तो ऐसे कुछ कलेक्शन के औसत को लेकर के मैंने इस सेशन को आज रेडी करने की कोशिश करी है। आप इस समय एक ऐसे दौर में हैं जहाँ पर थोड़ा सा निर्णायक भूमिका में आपको होने की ज़रूरत होती है। संस्थान ने इस प्रकार की बैचेस का संचालन कराया है अभी तक और अभी भी हम लोग कराने जा रहे हैं। मतलब हम लोगों ने बहुत सारी बैचेस को सक्सेसफुली यहाँ पर फिंडअप किया है, अच्छे से प्रेजेंट किया है और आप सभी लोग उसके गवाह भी हैं, आप सभी जानते भी हैं। मुझे लगता है कि आपको भी अब देरी नहीं करनी चाहिए, एक सही स्ट्रैटेजी को प्लान करके अपनी तैयारी को स्टार्ट आज से कर देना चाहिए। आज से क्या आप जब से शुरू की गई चीजें तभी से आपको प्रारंभ कर देना चाहिए। संस्थान की इन गतिविधियों में पार्टिसिपेट करने के लिए हमारे संस्थान से आप इंटरेक्ट करने के लिए हमारी जो नीचे वीडियो के नीचे पट्टी पर नंबर चल रहे हैं उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं और किसी भी प्रकार की जानकारी को आप गैदर कर सकते हैं। अगर आप संस्थान के इस बैच का हिस्सा बनना चाहते हैं तो हमारे पास इसका एक ऑथेंटिक मोबाइल नंबर प्रोवाइड किया जाता है। हम लोग सभी टीचर्स प्रोवाइड करते हैं जनरली। ये नंबर आपको दिया गया है nine double zero five eight one five eight four nine. इस नंबर पर आप एंट्री फॉर WhatsApp, मतलब इसको आपको अपने WhatsApp में कॉन्टैक्ट में सेव करना है और एंट्री फॉर WhatsApp लिख करके आप हमें मैसेज करिए। संस्थान के द्वारा तुरंत आपसे जो है संपर्क किया जाएगा और आपको बैचेस में ऐड होने का प्रोसेस बताया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने कॉन्सेप्ट की तरफ, अपने टॉपिक की तरफ। जैसा कि मैंने कहा है कि इन 30 से 35 मिनट को मैं आपके लिए बेहतरीन बनाने की कोशिश करूंगा, बेस्ट बनाने की कोशिश करूंगा, तो उसी पर हम लोग अब काम करने की शुरुआत करते हैं और आइए हम लोग स्टार्ट करें। स्टार्ट हम लोग कर रहे हैं। सबसे पहले मैंने देखिए लिख कर रखा है कि प्रथम यन प्राकृतिक संख्याओं का औसत। अब प्रथम यन प्राकृतिक संख्याओं के लिए मैंने जैसे आपसे क्वेश्चन कोई पूछ ले, प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा। अब प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याओं में आप ध्यान दीजिएगा, हमसे एक प्रकार से कह रहा है कि एक है, दो है, तीन है, चार है, पांच है, इनका औसत बताएं। तो आपने कहा सर औसत तो आपने बताया है कि योग बटा संख्या होती है, यही तो बताया गया है। अगर हम इसको अप्लाई करेंगे तो कहीं ना कहीं जाकर के हम फंस जाएंगे, हालांकि इसको हम कंफर्म करने के लिए अप्लाई जरूर करवा देते हैं। दो एक तीन, तीन तीन छह, छह चार दस, दस पांच पंद्रह, पंद्रह बटा पांच मतलब औसत हुआ तीन। सोचिए औसत अभी तक तो मैंने निकाल दिया, ये पांच की जगह अगर पांच सौ होता, हजार होता तो हमारे सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज, बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती। इसके लिए हम सबसे पहले अगर योग को प्रॉपर समझ जाएं, मतलब यन तक की प्राकृतिक संख्याओं के अगर मैं योग की बात करूं तो योग का एक पैटर्न, एक फार्मूला होता है n into n plus one divided by two होता है। यह हमारे पास n तक की प्राकृतिक संख्याओं का योग होगा। अगर आप चेक करना चाहें तो चेक कर सकते हैं। पांच गुणे पांच प्लस एक डिवाइडेड बाई अगर हम टू कर दें, मतलब पांच गुणे छह बटा दो कर दें, दो गुणे तीन देखिए छह, तीन पचे पंद्रह हो गया, मतलब योग जो यहाँ पर पंद्रह हमने ऐड करके सिंगल सिंगल को लिखा था वो डायरेक्टली हमको इससे प्राप्त हो जा रहा है। तो योग तो पंद्रह हुआ, बट योग से काम नहीं, हमको औसत से काम है। तो हम औसत के लिए हमको पता है कि योग बटा संख्या होता है। औसत क्या होता है? योग बटा संख्या होता है। अब आपने योग का फार्मूला लगाया है n into n plus one divided by two और संख्या हमको पता है n, अगर n n से काट दें तो औसत हो जाएगा n plus one divided by two. तो सिंपली आप एक बात समझ लीजिए कि लगातार n तक की प्राकृतिक संख्याओं का औसत n plus one divided by two होगा। आप इसको अपनी कॉपी में अपने पास रख लीजिए, जिससे कि हम कभी इस तरह के सम्स का, इस तरह के प्रश्नों का एक सही अप्रोच, सही प्रोसेस हम लोग प्रोवाइड कर सकें। तो इस तरह के प्रश्न का उत्तर कितना हुआ?
Five plus one divided by two तो पाँच में एक जुड़ा तो छह बटा दो कर देंगे तो उत्तर यहाँ पर औसत कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। अब यही संख्याएँ अगर मेरे पास सपोज़ करिए सौ होती तो सौ प्लस एक बटा दो कर देते, हज़ार होती, हज़ार प्लस एक बटा दो कर देते, नौ सौ निन्यानवे होती, नौ सौ निन्यानवे प्लस एक बटा दो कर देते। मतलब जो संख्याएँ आप तक, जितनी संख्याओं तक आपसे कहा गया है प्राकृतिक संख्याओं के औसत को ज्ञात करने के लिए उसमें एक जोड़ना है, बटा दो कर देना है, आपको तुरंत उसका औसत प्राप्त हो जाएगा। आप किसी भी एक पर्टिकुलर कोई एग्जाम्पल लेकर के इसको चेक कर सकते हैं, समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब मैंने कहा एन तक की प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत। वर्गों के लिए अगर दिमाग लगाएँ तो एक प्रकार से जैसे इसने कहा कि प्रथम पाँच प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत। अब प्रथम पाँच प्राकृतिक संख्याएँ अगर हम सोचें, जिनके वर्गों को भी सोचें, जैसे सोचिए एक का वर्ग है, दो का वर्ग है, तीन का वर्ग है, चार का वर्ग है, पाँच का वर्ग है। सोचिए यह एक होगा, यह चार होगा, यह नौ होगा, यह सोलह होगा, यह पच्चीस होगा। तनिक जोड़ने का प्रयास करिए यहाँ पर आप सभी लोग। चार एक पाँच हुआ, पच्चीस पाँच तीस हुआ और तीस और पच्चीस, सोलह नौ पच्चीस, पचपन हो जाएगा इनका जोड़ पूरा। अगर मैं जोड़ दूँ सभी को तो इनका जोड़ पचपन हुआ। पचपन को पाँच से डिवाइड करें तो उत्तर ग्यारह, मतलब औसत कितना आया? ग्यारह। अब इसी चीज़ को अगर हम लोग डायरेक्ट समझने की कोशिश करें तो लगातार एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों के औसत के लिए मैं आपको एक फार्मूला बताता हूँ। औसत का डायरेक्ट आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मैं लिख दूँगा n plus one into two n plus one divided by six. इस फार्मूले को आप अप्लाई करिए, लगातार एन प्राकृतिक संख्याओं का औसत आपको पता चल जाएगा। आप इस पर चेक कर लीजिए, आपको कंफर्म हो जाएगा। मुझसे पाँच तक की प्राकृतिक संख्याओं के औसत के लिए कहा था, मैं लिखूँगा five plus one into two into five plus one divided by हमने सिक्स करा। देखिए पांच एक छह ही होता है, इससे कैंसिल होगा, दो गुणे पांच दस, दस में से एक जोड़ा, तुरंत कितना हो जाएगा औसत इसका ग्यारह। तो आपको बस ध्यान देना है, अगर कभी भी हमको एन तक की प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत करने को कहेगा तो उस पद में हम एक जोड़ेंगे, दो गुणे पद प्लस एक बटा छह कर देंगे, तो हमेशा हमें इस प्रकार के प्रश्नों का उत्तर मिल जाया करेगा। अब आपसे कुछ भी पूछ ले, मुझसे कहे लगातार या प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत, तो आप लिखोगे दस प्लस एक, दूसरी तरफ हम लिखेंगे दो गुणे दस प्लस एक डिवाइडेड बाई सिक्स, तो दस एक देखिए कितना हुआ ग्यारह, दस दूना बीस एक इक्कीस, बटा आप करोगे छह, तीन दूना होता है छह, तीन सत्ते इक्कीस, सतहत्तर बटा दो हुआ, दो तिया छह, दो तिया छह, तैंतीस दशमलव आपके सामने दो यहाँ पर इस संख्या का, इस समूह का औसत हो गया। तो आपसे कभी भी इस तरह के प्रश्न पूछे जाएँगे तो आप तुरंत आंसर देने की स्थिति में होंगे, लेकिन प्रोसेस फार्मूले को आपको सही तरह से याद करके चलना होगा, सही तरह से अप्रोच करके चलना होगा। आगे बढ़िएगा।
मैंने कहा है प्रथम यन प्राकृतिक संख्याओं के घनों का औसत। अब घनों की बात की गई है, घनों में एक्चुअली वो डिमांड हमसे कुछ इस प्रकार से किया है, जैसे कि एक का क्यूब, दो का क्यूब, जैसे तीन तक की घन संख्याओं की बात कर रहा है, तीन का क्यूब, इस तरह की संख्याओं को कह रहा है। आप इसको प्रॉपरली थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन के लिए समझिए। एक हुआ, आठ हुआ, सत्ताईस हुआ, सत्ताईस एक अट्ठाईस, आठ छत्तीस हुआ। अगर हम इसको जोड़ दें और डिवाइडेड बाई हम लोग अगर तीन कर दें, क्योंकि तीन संख्याओं की बात है, तो औसत कितना आया बताइए, बारह। अब इसके लिए भी मैं आपको एक फार्मूला बता दूं कि अगर लगातार n प्राकृतिक संख्याओं के घनों का औसत आपसे पूछा जाए तो आप लिखोगे n into n plus one का whole square divided by four. आप इस फार्मूले को अप्लाई कर लीजिए, हमेशा इस तरह के प्रश्नों का उत्तर कर सकते हैं। तीन संख्याओं की बात किया था, मैं लिखूंगा three into three plus one का whole square divided by four. अब आप सोचिए तीन गुणे चार का वर्ग मतलब सोलह होगा, बटा चार करें, चार गुणे चार सोलह होता है, चार गुणे तीन कर दीजिए, उत्तर आपके सामने बारह आ जाएगा। मतलब जितनी भी संख्याओं के, प्राकृतिक संख्याओं के घनों का औसत पूछेगा, आप इस फार्मूले को अप्लाई करिएगा, n into n plus one का whole square divided by four लगाइए, आपको राइट आंसर इस प्रश्न का पता चल जाएगा। अब आपसे मान लीजिए पांच प्राकृतिक संख्याओं के घनों का औसत पूछा होता, इसी प्रकार से जो भी पूछा होता होप सो आप कर लेते। मान लीजिए मुझसे कहता है कि प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याओं के घनों का औसत, मैं लिखता फाइव, फाइव प्लस वन का whole square divided by four, तो मैं लिखता फाइव इंटू सिक्स, सिक्स जा थर्टी सिक्स होगा, डिवाइड बाई फोर करिए, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो औसत कितना हो गया बताइए, पैंतालीस हो गया। अगर हमसे पांच प्राकृतिक संख्याओं के घनों का औसत पूछता तो हम इस प्रकार से उत्तर कर पाते। होप सो ये समझ में चीजें आपको आ रही हैं। अब जैसे हम प्राकृतिक संख्याओं को देख रहे थे, उसी प्रकार से आगे आ रहा है टर्म पूर्ण संख्याओं का। पूर्ण मतलब आप अंग्रेजी में होल नंबर कहते हैं। होल नंबर की शुरुआत आपको अच्छे से पता है जीरो से, वन, टू, सो ऑन इस प्रकार से होकर चलती है। अब मैं यहीं पर एक पैटर्न आपसे कहूं, जैसे मैंने कहा प्रथम, ध्यान दीजिएगा इस बात को, मैंने कहा प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याएं। अब आप सोचो कि प्राकृतिक यहां पर क्यों आ रहा है, तो उसका भी प्रोसेस है। मैंने कहा प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याएं, तो आपको पता है कि एक होगा, दो होगा, तीन होगा, चार होगा, पांच होगा। मैं यहीं पर कहूं कि प्रथम पांच पूर्ण संख्याएं, प्रथम पांच पूर्ण संख्याएं, तो आप तुरंत लिखेंगे कि जीरो होगा, एक होगा, दो होगा, तीन होगा, चार होगा। मतलब अगर देखा जाए, मैं अगर इस पांच प्राकृतिक संख्याओं के योग की बात करूंगा तो आप लिखोगे योग करें तो एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच हुआ। अगर मैं कह दूं प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं के योग की बात करिए तो जीरो प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, मतलब अगर पांच पूर्ण संख्याओं का जोड़ होगा और वह जो है इसके हिसाब से अगर कंपेयर किया जाए तो इसमें से एक कम संख्याओं के योग के बराबर होगा। मतलब जो यहां पर n संख्याओं का योग होगा, n संख्याओं का योग होगा, वह यहाँ पर n माइनस वन संख्याओं के योग के बराबर होगा। N माइनस वन संख्याओं के योग के बराबर होगा। जो पाँच संख्या का योग था, वो यहाँ पर चार संख्याओं के योग के हिसाब से यहाँ पर चल रहा है। आप इसको समझ पा रहे होंगे। मेरे हिसाब से बातें आप समझ मतलब यहाँ पर ऐसे समझिए, यहाँ पर पाँच है, वो पाँच एक्चुअली उसके हिसाब का चार है। जो उसका चार है, वह इसका पाँच है। इस प्रकार से चीज़ें बनकर सामने आ रही थी। प्राकृतिक संख्याओं का योग अगर आपने पढ़ा था तो आपको फार्मूला बताया था मैंने, n into n plus one divided by two. अब आपको क्या करना है, जैसे अगर पूर्ण संख्याओं के लिए सोचना है तो आप n की जगह पर n माइनस वन पुट कर दीजिए। N की जगह पर अगर n माइनस वन पुट कर देंगे तो n माइनस वन n की जगह पर हो जाएगा। और n plus one minus one, क्योंकि हम n की जगह पर n माइनस वन पुट कर रहे हैं तो n minus one plus one divided by two तो वन वन से कैंसिल तो वैल्यू हो जाएगी n into n minus one divided by two. अब यह तो n पूर्ण संख्याओं का योग हो गया। N पूर्ण संख्याओं का क्या हो गया? योग हो गया। N पूर्ण संख्याओं का योग कितना हो गया बताइए? ये वैल्यू हो गई n n minus one divided by two, मतलब यह योग हो गया। चलिए चेक करिए, मान लीजिए मुझे यहाँ पर पाँच पूर्ण संख्याएँ ऐड करनी थी, तो दो एक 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 दो दो एक तीन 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 छह छह चार दस आ रहा है। तो मैंने यहाँ पर अगर सपोज़ करिए, जैसे मुझसे कहा कि ये पाँच पूर्ण संख्याओं का योग, तो मैं लिख दूँ five into five minus one divided by two, तो पाँच में से एक निकलेगा चार होगा, दो दूना चार होगा, पाँच दूना दस। देखिए जो मैंने ऐसे डायरेक्ट बताया था वही बनकर इस फार्मूले पर आ रहा है। अब यहीं पर मान लीजिए मुझे औसत करना होता, तो औसत के लिए आपको बस simply n n minus one divided by two into n करेंगे, n n से खत्म होकर के यहाँ पर n minus one divided by two हो जाएगा। मतलब जो वहाँ पर n plus one divided by two होता था प्राकृतिक में, वही पूर्ण पर n minus one divided by two हो जाएगा। तो अभी जैसे मुझसे कहा है पाँच पूर्ण संख्याओं का औसत, जनरली अगर हम पाँच पूर्ण संख्याएँ जो यहाँ पर लिखी वही ले लें, ज़ीरो एक दो तीन चार, थोड़ा सा जोड़ कर देखिए, भले चार तक लिखा है लेकिन है तो पाँच, शुरुआत क्योंकि किससे हो रही है, ज़ीरो से हो रही है। अगर हम जोड़ें दो एक एक दो तीन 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 छह छह चार दस, दस बटा अगर मैं पाँच कर दूँ तो आंसर कितना आना चाहिए टू। मैं फार्मूले के हिसाब से करूँ तो पाँच माइनस एक बटा दो, पाँच में से एक निकला चार बटा दो करेंगे तो वैल्यू कितनी हो जाएगी दो। तो मुझसे अगर पूछा कि प्रथम n पूर्ण संख्याओं का औसत, तो आप सिंपली क्या कर देंगे कि n minus one divided by two कर दीजिए। मुझसे कहे कि प्रथम ग्यारह पूर्ण संख्याओं का औसत, ग्यारह माइनस एक बटा दो कर दीजिए। प्रथम 101 पूर्ण संख्याओं का औसत 101 माइनस एक बटा दो कर दीजिए। इस तरह से जिस किसी भी n पूर्ण संख्याओं का औसत पूछेगा, आप सिंपल यही प्रोसेस अप्लाई कर दीजिएगा, आपको तुरंत आंसर इसका प्राप्त हो जाएगा। आई होप ये चीजें आप लोग समझ पा रहे होंगे कि किस प्रकार की स्थिति आपके सामने बनकर आ रही है। आगे देखिएगा, अब हमसे कहा यन पूर्ण संख्याओं के वर्गों का औसत, यन पूर्ण संख्याओं के वर्गों का औसत। अब जैसे मान लीजिए इसका मतलब हमसे कुछ इस प्रकार से कहेगा, ज़ीरो का वर्ग, एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग। इस तरह से हमसे यन पूर्ण संख्याओं के वर्गों का औसत कहेगा। अब आप सोचिए क्या होगा, ज़ीरो होगा, एक होगा, चार होगा, नौ होगा, सोलह होगा। थोड़ा सा ऐड करके भी चेक कर लीजिए। चार एक पाँच हुआ, सोलह नौ पच्चीस हुआ, पच्चीस पाँच तीस हुआ। तीस बटा पाँच कर दे, उत्तर छह आना चाहिए। अब यह छह हम लोग एक फार्मूले की मदद से भी निकाल सकते हैं। जैसे अगर याद करिए, n प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत क्या हुआ था? N plus one, two n plus one divided by six. उसी तरह से n पूर्ण संख्याओं के वर्गों का औसत n minus one, two n minus one divided by six. आप इसको अप्लाई करिए, आप n पूर्ण संख्याओं के वर्गों का औसत आराम से निकाल सकते हैं। जैसे इसका करना था, मान लीजिए मुझे पाँच का करना था, मैं लिखूं five minus one, two into five minus one divided by आप कर दो सिक्स। तो आप इसको देखिए, पाँच में से एक निकला चार गुड़े दस में से एक निकलेगा नौ बटा आप कर दो छह, तीन दूना छह, तीन तिया नौ, दो दूना चार, दो गुड़े तीन कर दीजिए, वैल्यू किसके बराबर, छह के बराबर हो गई। आपसे किसी भी n पूर्ण संख्याओं का वर्ग के वर्गों का औसत पूछेगा, आपको लगाना क्या है, n minus one two n minus one divide by six. आप यही चीज प्राकृतिक पर रहते थे तो n प्लस के हिसाब से करते थे, टू एन प्लस के हिसाब से करते थे, पूर्ण में आपको बस सिंपली माइनस कर देना होगा। इस पैटर्न का यूज करके इस तरह के प्रश्नों का उत्तर करा जा सकता है। आ जाइए आगे, n पूर्ण संख्याओं के घनों का औसत। तो आप समझ गए होंगे, जैसे चार पूर्ण संख्याओं के घनों का औसत हमसे सपोज करिए पूछा गया है, तो आप ध्यान दीजिए क्या होगा। जैसे मैंने कहा जीरो का क्यूब, एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब। देखिए चार पूर्ण संख्याएँ हो चुकी इनके घनों के औसत करने के लिए इसको जीरो लिखें, इसको एक लिखें, इसको आठ लिखें, इसको सत्ताईस लिखें। अब थोड़ा सा ऐड करके देखिए, सत्ताईस एक अट्ठाईस आठ छत्तीस हुआ, छत्तीस को चार से भाग दिया तो औसत कितना आया, नौ। अब इसी औसत को ज्ञात करने के लिए बस एक प्रोसेस अप्लाई करिए, इजी। कैसे, जैसे आपने n प्राकृतिक संख्याओं के वर्ग घनों का औसत निकाला था, n n प्लस वन के whole square divide by four किया था, सेम टू सेम यहाँ पर लिखिए n n माइनस वन का whole square divided by four, औसत बन जाएगा। आप लगाइए, चार संख्याएँ हैं, चार गुणे चार माइनस एक का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाई आपको क्या लिखना है, चार। चार मैं क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि मैंने चार पूर्ण संख्याओं की बात करी है, तो हो जाएगा चार गुणे नौ। नौ क्यों, क्योंकि चार में से एक निकलेगा तीन, तीन का वर्ग होता है नौ, बटा चार करें, चार चार से कटा वैल्यू कितनी हुई नौ। आप मैच करा सकते हैं, आपका प्रोसेस काम कर रहा है। तो हमने लिखा कि चार पूर्ण संख्याओं के घनों का औसत आपके पास कितना हो गया, नौ हो गया, जो कि किस फार्मूले से आ रहा है, four into four minus one के whole square divided by n से आ रहा है। आप इसको अप्लाई करिए। एक बात दिमाग में रखिएगा, जैसे आप लोग तैयारी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग इस बात को लेकर बड़े निश्चिंत नहीं है कि उनको लग रहा है कि अभी फॉर्म नहीं है। अभी आप ये मानकर चलिए, किसी भी हालत में जो हम लोग यहाँ पर चीजें ऑब्जर्व कर रहे हैं उसके आधार पर नवंबर में किसी भी हालत में आपके अनाउंसमेंट नोटिफिकेशंस के हो जाएँगे या निश्चित तौर पर है, और कहीं ना कहीं जनवरी एंड या फरवरी के आसपास, जनवरी एंड तक मानकर चलिए आपके पेपर होंगे। अगर आपके फॉर्म आकर के आपको दो महीने का वक्त मिले तो क्या इतनी बड़ी मैथमेटिक्स या इतने बड़े इस पाठ्यक्रम को आपके लिए पढ़ना पॉसिबल हो पाएगा? आप खुद से दिमाग लगाइए। यहाँ पर हम किसी भी प्रकार से आपको गुमराह करने की बात नहीं कर रहे हैं, हम आपको सही स्थिति के बारे में बताने की बात कर रहे हैं। आप ही लोग जब बैच में होते हैं तो इतने प्रेशर देते हैं, सर इस समय हमको इतना जल्दी करना है, एग्जाम डेट हमारी आ चुकी है, हमको भी पूरे होमवर्क को और आपके सामने पूरी चीज को रिप्रेजेंट करने के लिए, कोर्स के प्रति न्याय करने के लिए, आपके प्रति न्याय करने के लिए एक भरपूर मतलब एक कायदे से टाइम चाहिए होता है। दो से ढाई महीने का वक्त भी अगर देखा जाए तो कम है। अगर हमारे पास इस समय नवंबर, दिसंबर, जनवरी के आधे का मैं समय मानकर चलूं तो केवल और केवल देखा जाए साठ से सत्तर अस्सी दिनों का वक्त बचा है। अब साठ से सत्तर अस्सी दिन तो बहुत ही मतलब ऐसे हैं जो कि उतने ही एकदम हार्ड एंड फास्ट रिक्वायर्ड हैं। मतलब 80 क्लास तो किसी भी हालत में रिक्वायर्ड है आपके इस पूरे पाठ्यक्रम को आपके सामने सही तरह से प्रेजेंट करने की। बाकी फॉर्मेलिटी तो अलग चीज होती है। आप सब लोग इस बात से अच्छी तरह से अवगत हैं कि फॉर्मेलिटी दुनियादारी अलग है, सही कैरिकुलम अलग है। इसलिए अपने दिमाग से सारे कंफ्यूजन हटा करके अगर आपको टेट क्वालिफाई करना है तो आपको आज से ही पढ़ाई प्रारंभ कर देनी होगी। आप शुरू कर दीजिए बिना किसी कंफ्यूजन के, बिना किसी डाउट के और बिना किन्हीं बातों को सुने हुए। आप चुपचाप अपने दिमाग को कंसंट्रेट करिए और अपनी पढ़ाई के लिए स्वयं को केंद्रित कर दीजिए कि हम जनवरी एंड में अगर पेपर होगा तो कम से कम वहाँ तक हम रेडी हो सकेंगे, तैयार हो सकेंगे। पहले हो गया तो चलिए दूसरी बात हो गई। मुझे लगता है समय नहीं है और जो समय है अब उतना ही अगर देखा जाए तो लिमिटेड है। इसलिए ये मत सोचिए, इंतजार मत करिए कि हम चलिए जब हमारे पास जब फॉर्म आएगा तो हम फॉर्म तो आना ही आना है और फॉर्म आया तो एग्जाम दो से ढाई महीने से ज्यादा वक्त नहीं लगेगा एग्जाम को होने में, कराने में। इसलिए आज से ही कमर कस लीजिए, पढ़ना शुरू कर दीजिए आपको, क्योंकि समय लगता है चीजों को ग्रैप्स करने में, पढ़ने में, समझने में। इसलिए तैयारी को बिल्कुल से इग्नोर ना करके पढ़ाई शुरू करिए और उस पर अपना कदम बढ़ाना शुरू करिए। आइए जिस सीक्वेंस को हम आपसे डिस्कस कर रहे थे उसी की तरफ हम फिर से इंप्रूव करते हैं अपने सेशन को। यहाँ पर लिखा प्रथम यन सम संख्याओं का औसत। मैंने कहा सम मतलब क्या है? सम वह संख्याएँ हैं जो दो से कंप्लीटली डिवाइड हो जाती हैं, जिनको दो से अगर भाग दिया जाए तो शेषफल शून्य आता हो। अर्थात जिन संख्याओं के अंत में, जिन संख्याओं के अंत में आपको शून्य, दो, चार, छह, आठ नजर आए, वही संख्या आपकी सम संख्या कहलाती है। अगर हमसे कहा जाए प्रथम यन सम संख्याओं का औसत, अक्सर देखा जाता है तो लोग जीरो को भी सम संख्या कहते हैं, लेकिन जीरो काउंटिंग में नहीं आता। वैसे देखा जाए तो माइनस टू भी सम संख्या है, माइनस फोर भी सम संख्या है। तो प्रथम यन सम संख्याओं की बात अगर की जाएगी तो काउंटिंग से शुरू होगी, मतलब दो से शुरुआत की जाएगी। इसलिए जब कभी भी हमसे प्रथम यन सम संख्याओं के औसत की बात करेगा तो हम थोड़ा सा एक प्रोसेस आपको समझाते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने लिखा संख्या और मैंने लिखा औसत। आप यहाँ पर अगर एक सम संख्या लेंगे, एक सम संख्या लेंगे तो एक सम संख्या में कौन आएगा? केवल दो आएगा। और दो बटा संख्या बटा मतलब उसके योग बटा, अब एक संख्या का योग तो वही होगा ना, उतना बटा अगर हम एक कर दें तो औसत कितना हो गया बताइए। जैसे अगर हमारे पास एक संख्या है और उसके औसत की बात हम लोग करेंगे तो दो बटा हम एक कर देते हैं तो वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी? दो हो जाएगी। अगर हम दो सम संख्या की बात करें, देखिए ध्यान से, दो सम संख्या की बात करें तो चार दो छह, छह बटा दो कर दें तो औसत कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। तीन सम संख्या की बात करें, दो चार छह, छह छह बारह कर दें, मतलब तीन सम संख्या को, मतलब बारह को अगर हम तीन से डिवाइड करें तो चार आएगा। ऐसे चार सम संख्या लेंगे तो औसत पांच आएगा, ऐसे यन संख्या लेंगे तो औसत यन प्लस वन आएगा। तो आपको ध्यान में रखना है कि यन सम संख्याओं का औसत हमेशा यन प्लस वन होता है, बस उसमें एक जोड़ दीजिए, वही यन संख्याओं का औसत हो जाएगा। प्रश्न में पूछा प्रथम दस सम संख्याओं का औसत क्या होगा, आप कहिए दस सम संख्याओं का औसत ग्यारह होगा। सौ सम संख्याओं का औसत क्या होगा? एक सौ एक होगा। जो भी है जस्ट उसमें एक ऐड कर दें, उतनी संख्याओं का, या हम कह सकते हैं उतनी सम संख्याओं का औसत आपको प्राप्त हो जाएगा। आई होप ये चीज एकदम से क्लियर हुई होगी। हमको एन कह दिया तो हमने तुरंत एन प्लस वन लिख दिया, वही उन संख्याओं का औसत होगा। विषम संख्याओं की बात किया जाए तो आपको पता है विषम संख्याएं एक तीन पांच सात नौ जो दो से नहीं कटती हैं वही सब विषम संख्याएं होती हैं। इनके औसत को अगर हमने प्लान किया, मैंने लिखा संख्या और मैंने लिखा औसत। अब मान लीजिए मैं आपसे कहूं कि एक विषम संख्या, तो एक विषम संख्या खुद एक है और उसका औसत बटा एक, मतलब वह स्वयं हो गई। दो विषम संख्या एक दो एक और तीन मिलकर चार है, तो चार को अगर दो से डिवाइड किया तो विषम दो विषम संख्याओं का औसत दो हुआ। तीन विषम संख्या एक तीन चार पांच नौ, नौ को तीन से डिवाइड किया तीन आया। चार विषम संख्या एक तीन चार पांच नौ सात सोलह हुआ, तो चार विषम संख्याओं को सोलह को अगर चार से डिवाइड करेंगे तो चार आएगा। मैंने देखा एक का एक है, दो का दो है, तीन का तीन है, चार का चार है, तो यन का यन है। तो यन विषम संख्याओं का औसत हमेशा यन ही होगा। यन विषम संख्याओं का औसत हमेशा यन ही होगा, नो चेंज, मतलब कोई परिवर्तन नहीं होगा, दस का हमेशा दस ही होगा। तो दस विषम संख्याओं का औसत आपको हमेशा दस ही मिलेगा। याद रखिए इस बात को, कभी भी ऐसे प्रश्न बने तो आप डायरेक्ट आंसर करने की स्थिति में रहें, इस बात को आप सेट कर लीजिए माइंड में। अब कभी-कभी जैसे इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, जैसे मैंने एक लिखा था कि क्रमिक जिसमें सीक्वेंशियल या सीक्वेंस या रिलेशन हो, उनको हम कैसे करते हैं। जैसे मैं से कहा गया 20 से 50 तक, 21, 22, 23, सोवान, इस प्रकार से 50 तक की संख्याओं का औसत क्या होगा। जब कभी भी आपको इस प्रकार का पैटर्न दिया जाए, जब संख्याओं के अंदर या हम कह सकते हैं संख्याओं के पदों में अंतर समान हो, आप देख रहे हैं अंतर सब में क्या है, समान है। एक ऐसा प्रोसेस भी हो सकता था कि लोग सोचें कि हम यहां से यहां तक को जोड़ दें और संख्या से विभाजित कर दें तो उत्तर तो निकाल सकते हैं, लेकिन ऐसा करना यहां पर कोई भी जिम्मेदारी पूर्वक कदम नहीं होगा, कोई भी कंपटीशन की स्ट्रैटेजी नहीं होगी। जब कभी भी ऐसे कलेक्शंस को आपको प्रोवाइड किए जाए जिसमें पदों के अंतर समान हो, मैंने कहा यदि पदों के अंतर समान है। अब पदों के अंतर समान में चाहे जितने का अंतर हो, चाहे हज़ार का अंतर है, चाहे दस हज़ार का अंतर है, चाहे दो का अंतर है, चाहे एक का अंतर है, कितने का भी अंतर समान हो, तो जो औसत होता है वह हमेशा क्या होगा, पहली संख्या पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटा दो होगा। पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटा दो होगा। आप कभी भी ऐसे कलेक्शन को फेस करें जिसमें पदों का अंतर यदि समान हो तो पहली संख्या और अंतिम संख्या को जोड़कर दो से भाग दें। तो 20 प्लस 50 बटा आप करें दो, तो 50 20 होता है 70 बटा हम करें दो, तो औसत हो गया 35। तो पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या divided by two is always be the average when the difference between the terms are equal. जब कभी पदों के अंतर समान हो तो हमेशा इस प्रकार के कलेक्शन का जो औसत होगा वो पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या डिवाइडेड बाई टू होगा। मान लीजिए मुझे कहा जाए, मुझसे कहा जाए 80 है, बयासी है, चौरासी है, छियासी है, ऐसे बढ़ते चले गए और हम पहुँच गए एक पर। अब आपसे अगर मैंने कहा कि इसका औसत बताएँ तो आप देख पा रहे हैं सभी के बीच का अंतर क्या है, समान है, दो दो का डिफरेंस यहाँ पर होता जा रहा है। आप पहली संख्या उठाइए 80, अंतिम संख्या उठाइए एक सौ चौसठ, एक सौ चौसठ जोड़ दीजिए बटा दो कर दीजिए, जोड़ा तो चार हुआ, आठ छह चौदह हुआ, एक एक दो सौ चौवालीस बटा दो हुआ, एक सौ बाईस हो जाएगा। जो इसका औसत बनकर आएगा उसके बीच का मान 122 हो जाएगा। तो आपको कभी भी इस प्रकार के कलेक्शन का अगर औसत निकालना हो तो हमेशा पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या डिवाइडेड बाई टू कर दीजिए तो आपको औसत प्राप्त हो जाएगा। इसी पर एक पैटर्न जैसे कहा गया, तीन के प्रथम दस गुणजों का औसत, गुणज मतलब क्या होता है, मल्टीपल होता है। तीन के प्रथम दस गुणजों का मतलब मल्टीपल, अर्थात जो तीन के पहाड़े में आते हैं। गुणज देखिए कुछ ऐसे होंगे, तीन होगा, अगला छह होगा, अगला नौ होगा, अगला बारह, मतलब तीन का पहाड़ा पढ़ते जाइए। ऐसे ही दस गुणज का मतलब तीन दहाम में तीस, जो अंतिम मान होगा तीस होगा। अब इसका अगर औसत निकालना है तो पहली संख्या तीन है, अंतिम संख्या तीस है, इनको जोड़िए, तीन प्लस तीस बटा आप करिए यहाँ पर, यहाँ पर दो से डिवाइड करेंगे, तैंतीस बटा दो मतलब आपका हो जाएगा सोलह दशमलव पांच। इसका जो औसत बनकर आएगा कितना हो जाएगा, सोलह दशमलव पांच। तीन प्लस तीस बटा दो कर दीजिए तो औसत हो गया सोलह दशमलव पांच। तो इस तरह से अगर कभी भी कोई एक कलेक्शन आपको दिया जाए, जैसे मैंने कहा आपसे, सपोज करिए मैंने कहा पांच के, पांच के प्रथम बीस गुणजों का औसत, पांच के प्रथम बीस गुणजों का औसत। अब आप देखिए ध्यान से, पहली संख्या हमेशा पांच होगी और अंतिम संख्या पांच गुणे बीस क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा।
अब हमारे पास संख्याएँ कुल कितनी है? पाँच के बीस गुणज लिए जा रहे हैं तो बीस ही होगा। बीस होगा, लेकिन हमें संख्या से तो कोई मतलब नहीं, हमें पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटा दो करना है। 105 बटा दो कर दीजिए, दो पंचे दस हुआ, दो दूना चार, बावन दशमलव पांच यहाँ पर इसका एवरेज आपको प्राप्त हो जाएगा। तो कभी भी ऐसा पैटर्न, ऐसा कलेक्शन दिया जाए जिसमें पदों के अंतर समान है, तो आप लोग तुरंत यहाँ पर उस प्रोसेस का यूज कर सकते हैं जो प्रोसीजर हमने आपको बताया। आई होप देखिए सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट था, आपने इन चीजों को प्रॉपरली यहाँ पर कंसीडर किया, जो चीज एक्चुअली रिक्वायर्ड है आपकी परीक्षा के लिए। और मैं इस बात की श्योरिटी लेता हूं कि इसमें से आपको इस तरह पर बेस्ड क्वेश्चन जरूर आपकी परीक्षा में आपको नजर आएंगे। तो ये बड़े ही इंपॉर्टेंट टर्म्स थे, बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस था। आपने पढ़ा है नहीं पढ़ा, इसको प्रॉपरली आपको अच्छी तरह से कंसीडर करना होगा, तैयार करना होगा। हम लोग ऐसे ही सेलेक्टेड टर्म्स और यूज टॉपिक हम लेकर के आपके सामने बीच-बीच में आपसे मिलते रहेंगे। आप सभी लोग अपनी तैयारी के लिए अपने आप को निश्चिंत कर लीजिए, श्योर कर लीजिए। संस्थान आपके साथ पूरी तरह से अडिग है, जुड़ा हुआ है, संस्थान पूरी तरह से रेडी है, हम सभी तैयार हैं तैयारी को प्रॉपरली कराने के लिए एक संपूर्ण समर्पण के साथ, एक अच्छी भावना के साथ। मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोग इस पूरी चीज को कंसीडर करेंगे और संस्थान की इन गतिविधियों में पार्टिसिपेट करेंगे। तो चलिए एक बार मैं फिर से आपको जुड़ने का पैटर्न बता देता हूं। अगर आपको संस्थान से ऐड होना है, इस प्रोसेस के साथ हमारे साथ तैयारी कंटिन्यू करनी है, तो नीचे दिए गए नंबर्स पे फोन करके संपर्क कर सकते हैं, या आपको संस्थान के द्वारा जो ऑथेंटिक WhatsApp नंबर प्रोवाइड किया जाता है nine double zero five eight one five eight four nine, इस पर आप WhatsApp करके entry for UPTET WhatsApp करके आप अपनी सीट को सुनिश्चित कर सकते हैं। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद, thanks a lot.